चिकन की क्रिस्पी चीज़ी बोटियाँ फ्राई की हुई। ये ऐसी मज़ेदार चिकन की स्टार्टर रेसिपी है जिसे बच्चे तो बहुत ही पसंद करेंगे। तो चीज़ी चिकन बोटी फ्राई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली हूँ आधा किलो चिकन। चिकन के इस तरह से छोटे छोटे पीसेस बनाकर हम रेडी रखेंगे। इसमें हम डालेंगे पहले एक अंडा, आधा चम्मच है अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच है हरी मिर्चों का पेस्ट, आधा चम्मच डाल लेते हैं Chili Flakes, आधा चम्मच है सफ़ेद मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच है काली मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच है नमक, दो बड़े चम्मच भरकर इसमें कॉर्नफ्लावर डाल देंगे। अंडा डाला हुआ है हमने तो इसमें काफ़ी सारा पानी रहेगा, तो इसे बैलेंस करने के लिए हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर या तो फिर मैदा डाल सकते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हम इसे रख देंगे फ्रिज में मैरिनेट होने के लिए आधे घंटे के लिए। चिकन मैरिनेट हो जाए इसके बाद हमें फ्राई कर लेना है इसे। तो मीडियम फ्लेम पर तेल के गर्म हो जाने के बाद चिकन को हमें फ्राई करना है। अलट पलट करते हुए इसे फ्राई करेंगे। अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए चिकन की बोटियों पर, इसके बाद हम इसका सारा तेल ड्रेन करके निकाल लेते हैं। इस तरह से सारी चिकन की बोटियां हम फ्राई कर लेंगे। अब पैन में हमें लेना है दो बड़े चम्मच तेल। इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच लहसुन का ग्रेट किया हुआ और एक बड़ा चम्मच डाल लेते हैं अदरक का ग्रेट किया हुआ। लहसुन को आप कूट कर भी डाल सकते हैं। अब अच्छी तरह से लहसुन को पहले तेल में हमें मिक्स कर लेना है। बटर ले रही हूँ मैं तीन बड़ा चम्मच, इसे डालकर इसे पहले मेल्ट हो जाने देते हैं। बटर को हम इस टाइम पर डालेंगे क्योंकि पहले बटर डालने से बटर का कलर थोड़ा चेंज हो जाता है, थोड़ा डार्क हो जाता है। तो इस टाइम पर बटर डालने के बाद हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं। बटर जब अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए तब हम इसमें डाल देते हैं फ्रेश क्रीम। तो एक चौथाई कप फ्रेश क्रीम मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। Chili Flakes डालेंगे एक चम्मच, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच डालते हैं सफ़ेद मिर्चों का पाउडर, थोड़ा सा नमक भी इसमें ऐड कर लेते हैं। बटर सॉल्टेड है, इस हिसाब से नमक डाल लीजिए। अब सारी चीज़ों को हम मीडियम टू लो फ्लेम पर मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा cup mozzarella cheese. Mozzarella cheese डालकर फिर से इसे एकदम लो फ्लेम पर हमें मिक्स करते जाना है। चीज़ डालने के बाद अगर आपको लगे कि ये गाढ़ा होते जा रहा है मिक्सचर, इस टाइम पर आप इसमें थोड़ा सा दूध या थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद एकदम लो फ्लेम पर हम इसमें फ्राई किया हुआ चिकन डाल देंगे। चिकन के साथ ही थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते भी ऐड कर लेते हैं। फ्लेम को अब मीडियम कर लेंगे और अच्छी तरह से चिकन को चलाते हुए हमें पकाते जाना है। जैसे जैसे चिकन पकता जाएगा वैसे वैसे चीज़ का मिक्सचर इस पर लिपटता जाएगा और बटर सेपरेट होता जाएगा। तो जब आप देखें कि अच्छी तरह से क्रीम और चीज़ की चिकन पर कोटिंग आ गई है, इस टाइम पर हम फ्लेम को बंद कर देंगे। अगर आप देखें इस टाइम पर कि बटर सेपरेट होने लगा है तो आप इस बटर को अलग निकाल कर भी रख सकते हैं। तो ये चिकन चीज़ी मलाई बोटी फ्राई बनकर रेडी हो गई है। आप इसे बस इसी तरह से सर्व कर लीजिए। इसे सर्व करने के लिए आपको कोई चटनी या सॉस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
क्रिस्पी चिकन कांडी की रेसिपी बनाते हैं जो बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही लाजवाब। तो चिकन कांडी बनाने के लिए हम लेंगे आधा किलो Boneless Chicken. इसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरह से काट लिया है। अब इसे मैरिनेट करने के लिए इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, चार हरी मिर्च और थोड़े से धनिया के पत्तों को मैंने दरदरा सा कूट लिया है, तो ये भी सारा इसमें डाल देते हैं। एक चम्मच डाल लेंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच डालते हैं ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाले का पाउडर ऐड कर लेते हैं और आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ लेंगे। एक अंडा डाल लेंगे इसमें और दो बड़े चम्मच भरकर इसमें डाल लेते हैं कॉर्नफ्लावर, आधा चम्मच है नमक। अब अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। चिकन पर सारे मसाले अच्छी तरह से कोट हो जाए, इसके बाद हम इसे मैरिनेट करने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। चिकन मैरिनेट हो जाए, इसके बाद हम इसे बैम्बू स्टिक्स पर इस तरह से लगा लेंगे। चिकन की बोटियों को एकदम पास पास में लगाकर हम रेडी रखते हैं। सारी चिकन की कांडी जब रेडी हो जाए तब हमें इसे ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेना है। तो ब्रेड क्रम्ब को प्लेट में ले लेंगे, इसे फैला लेते हैं और चिकन की कांडी इस पर डाल देंगे। अच्छी तरह से चिकन की कांडी को हमें ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेना है। ये सारी चिकन की कांडी हम ब्रेड क्रम्ब से कोट करके रेडी कर लेंगे। इस स्टेज पर अगर आप चाहें तो हफ्ते दस दिन के लिए चिकन कांडी को स्टोर करके फ्रीज़र में रख सकते हैं। अब इन्हें फ्राई करने के लिए हम मीडियम फ्लेम पर तेल को गरम कर लेंगे। एक एक करके चिकन की कांडी डाल देंगे। सात से आठ मिनट एक तरफ और दूसरी तरफ से भी हम इसे फ्राई कर लेते हैं सात से आठ मिनट के लिए। हर तरफ अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए चिकन कांडी पर, इसके बाद हम सारा तेल ड्रेन करके इन्हें निकाल लेते हैं। मज़ेदार क्रिस्पी चिकन कांडी बनकर रेडी हो गया है। इसे आप हरी चटनी या अपने मन चाहे डिप के साथ सर्व कर लीजिए। chicken fry की इजी और सिंपल ऐसी रेसिपी बनाते हैं जो मिनटों में बनकर रेडी होगी और बहुत ही टेस्टी चटपटी बनेगी। chicken fry बनाने के लिए मैंने एक चिकन लिया हुआ है, ये करीब बारह सौ ग्राम है। तो इसके मैंने चार पीसेस कर लिए हैं और इन पर गहरे गहरे कट्स लगा लेंगे इस तरह से, ताकि मसाला अंदर तक चला जाए। चिकन में हम डालेंगे एक नींबू का रस और एक चम्मच नमक डाल लेते हैं। चिकन के ऊपर नमक नींबू अच्छी तरह से मसल लेंगे और इसे हम फ्रिज में रख देते हैं एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए। अब एक मसाले को पैन के ऊपर सेकना है। इसके लिए एक बड़ा चम्मच लेंगे धनिया, एक बड़ा चम्मच है ज़ीरा और एक चम्मच लेंगे काले मिर्च। मसालों को मीडियम फ्लेम पर भून लेते हैं। अच्छे से इसमें सौंधी खुशबू आने लगे तब हम फ्लेम बंद कर देंगे और अब कसूरी मेथी डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच गरम पैन पर। इसे भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। अब मसाले ठंडे हो जाए तब हम इसे डाल देते हैं ग्राइंडिंग जार में। तब इसे ग्राइंड करके इसका अच्छा सा एक पाउडर बना लेंगे। ये मसाले को साइड में रख देंगे। चिकन की तरफ आते हैं। चिकन ने अपना काफ़ी सारा पानी छोड़ दिया है। इस पानी को हम चिकन में से निकाल लेते हैं।
अब एक ऐसा मिक्सचर हमें बनाना है जिसकी वजह से काफ़ी अच्छा तंदूरी फ्लेवर आ जाएगा चिकन के ऊपर। तो, तो सरसों का तेल मैंने डाल लिया है पैन पर, तीन बड़े चम्मच। तेल को अच्छी तरह से हमें गर्म कर लेना है। हाई फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से गर्म करेंगे और फिर बाद में फ्लेम को बंद कर देते हैं। हल्का सा ये ठंडा हो जाए, इसके बाद इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। मिर्चों के पाउडर को तेल में मिक्स कर लेंगे, इसके सारे लम्प्स निकाल लेते हैं। इस तरह लाल मिर्च के पाउडर को सरसों के तेल में पकाने से बढ़िया सा स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा। आपको ना कोयले का धुआं देना पड़ेगा, ना ही चिकन को तंदूर करना पड़ेगा। एक चम्मच बेसन डालेंगे और फिर से इसे आधे मिनट के लिए पका लेते हैं चलाते हुए। तो सरसों के तेल के मिक्सचर को अब चिकन पर डाल लेंगे। मसाला जो हमने रेडी किया हुआ है ये भी सारा इसमें डाल देते हैं। दो चम्मच डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, दही है तीन बड़े चम्मच डाल लेते हैं। एक चौथाई चम्मच डाल लेंगे हल्दी का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे गरम मसाले का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे चाट मसाला। नमक पहले भी हमने चिकन पर लगाया हुआ है तो इस हिसाब से मैं बस आधा चम्मच नमक इस पर डाल रही हूँ। आधा चम्मच डाल लेंगे तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर। मसाले को चिकन के ऊपर अब लगा देते हैं। चिकन को अब फिर से मैरिनेट करने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद चिकन को पकाना है तो पैन में बिल्कुल भी तेल नहीं डालेंगे क्योंकि सरसों का तेल चिकन में है। तो चिकन के सारे पीसेस इस तरह से डाल लेते हैं। अब ढक्कन लगाकर एकदम लो फ्लेम पर चिकन को हमें पक जाने देना है पंद्रह मिनट के लिए। चिकन अपना काफ़ी सारा पानी छोड़ेगा और इसी में पककर ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। ढक्कन हटाने के बाद आप देख सकते हैं काफ़ी सारा पानी रिलीज हो गया है। चिकन को हम पलट लेते हैं और दूसरी तरफ से इसे ढककर हम हाई फ्लेम पर पका लेंगे बस पाँच मिनट के लिए। इस तरह से दोनों तरफ से चिकन पक जाएगा और सारा पानी भी सूख जाएगा। तो 20 मिनट बाद मैंने ढक्कन हटा लिया है और आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारा पानी रह गया है। तो अब फ्लेम को हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पर चिकन का सारा पानी सुखा लेते हैं। चिकन का पानी सूख जाए इसके बाद हम चिकन को अलट पलट करते हुए अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। चिकन को एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी पैन में डाल लेंगे दो बड़े चम्मच बटर, दो से तीन कम तीखी वाली हरी मिर्च डालेंगे बीच से स्लिट की हुई। मिर्च थोड़ी नरम हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे और फिर इस तड़के को डाल लेते हैं चिकन के ऊपर। स्मोकी फ्लेवर वाला बिना तंदूर या ओवन के बनकर रेडी हो गया है। बहुत चटपटी और टेस्टी रेसिपी बनती है और बनाने में बिल्कुल आसान है।
shami kabab की रेसिपी बनाते हैं एकदम बेकरी स्टाइल। इस shami kabab को आप स्टोर करके फ्रीज़र में रख सकते हैं करीब एक महीने के लिए। तो ये रेशे वाले shami kabab बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली हूँ आधा किलो चिकन। इसके थोड़े बड़े पीसेस करेंगे ताकि कबाब अच्छे रेशे वाले बने। नमक इसमें चिकन के हिसाब का ऐड कर लेंगे। लगा लेते हैं नमक को अच्छी तरह से चिकन पर और इसी तरह से इसे ढककर पकाना है बिना पानी के। चिकन का अपना पानी छूटेगा, इसी पानी में ये पककर रेडी हो जाएगा। तो एकदम लो फ्लेम पर इसे ढककर करीब 15 से 20 मिनट के लिए पका लेंगे। ढक्कन हटाने के बाद आप देख सकते हैं कि इसका पानी करीब करीब सूख गया है। अगर आपको लगे कि इसमें पानी है तो फ्लेम को हाई करके आप इसे सुखा लीजिए। अब चिकन के पीसेस ठंडे हो जाएं, इसके बाद हम इसके रेशे निकाल लेंगे। तो पतले पतले से इस तरह से चिकन के रेशे अलग कर लेते हैं। तो ये सारे रेशे अलग हो गए हैं कि चिकन के रेशे अलग करके इसे रेडी रखते हैं। अब दाल पकाने के लिए आधा किलो दाल को मैंने करीब चार घंटे के लिए भिगो लिया था। तो इसे धोकर प्रेशर कुकर में डाल लेते हैं। दो इंच का अदरक का टुकड़ा है, पतले स्लाइसेस में काट कर डालेंगे। आठ से नौ कलियां लहसुन की डाल लेते हैं। आठ हरी मिर्चें डाल ली हैं मैंने। एक चम्मच डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। बस थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, करीब एक चौथाई चम्मच। नमक दाल के हिसाब का एक चम्मच ऐड कर लेते हैं। पानी इसमें करीब डेढ़ कप डाल रही हूँ, या दाल के लेवल में पानी आ जाए इतना पानी हमें इसमें डाल लेना है। अब सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है और अब दाल को हम प्रेशर कुक करेंगे दो सीटी आने तक, या फिर आप पंद्रह मिनट के लिए दाल को मीडियम फ्लेम पर पका लीजिए। प्रेशर कुकर का ढक्कन हटा लेते हैं। दाल अच्छी तरह से पक चुकी है। अगर आपको लगे कि इसमें भी पानी रह गया है तो आप फ्लेम को हाई करके दाल का पानी सुखा सकते हैं। चने की दाल जब ठंडी हो जाए तब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। मैं चॉपर में इसे डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी डालकर ग्राइंड कर सकते हैं। दाल को मैं दो बैच में चॉपर में डाल रही हूँ और दो अंडे भी इसमें डालेंगे। तो एक बार एक अंडा और दूसरी बार चॉप करने पर एक और अंडा डाल लेंगे। अब ये सारी दाल को हम एक बड़े से बर्तन में निकाल लेते हैं। दाल निकालने के बाद सारे बॉईल किए हुए चिकन के रेशे भी इसमें डाल देंगे। अब ज़्यादा मसाला इसमें नहीं पड़ेगा, बस इसमें डालेंगे हम एक चम्मच ज़ीरे का पाउडर, एक चम्मच है गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर और थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते ऐड कर लेते हैं। इस टाइम पर अगर आपको लगे कि नमक की ज़रूरत है तो आप इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से अब हमें सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। अब shami kabab बनाने के लिए एक बॉटल का मैं ये ढक्कन ले रही हूँ। अगर आपके पास कटलेट बनाने वाला मोल्ड है रेडीमेड तो आप वो भी ले सकते हैं। पहले थोड़ा सा ढक्कन पर तेल लगा देंगे, इसे अच्छी तरह से ग्रीस कर लेते हैं। shami kabab का मिक्सचर इसमें डाल लेते हैं। तेल लगाने की वजह से ये ढक्कन में से बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। इस तरह shami kabab बनाने से एक ही शेप के और एक ही साइज़ के सारे shami kabab आपके बनकर रेडी हो जाएंगे।
तो आधा किलो दाल और आधा किलो चिकन में मैंने बना लिया है एक तीस shami kabab.
अब shami kabab को फ्राई करने के लिए दो अंडों को मैंने नमक के साथ फेंट लिया है। इसमें ये shami kabab डिप करते जाएंगे और हमें ये shami kabab को डीप फ्राई कर लेना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करना है क्योंकि अंदर से सारी चीज़ें पकी हुई हैं। अलट पलट करते हुए इसे फ्राई कर लेंगे। अच्छा सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए तब हम तेल को ड्रेन करके एक एक करके ये सारे shami kabab निकाल लेते हैं।
आप चाहें तो shami kabab का मिक्सचर फ्रीज़ कर सकते हैं या फिर इसे फ्राई करने के बाद भी इसे फ्रीज़ कर सकते हैं। जब भी ज़रूरत पड़े माइक्रोवेव कर लें या फिर पैन के ऊपर सेक कर इसे सर्व कर लें।